हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों, पिछली वीडियो में आप सब देखे थे कि मैं यूट्यूब के पैसे से अपने घर में AC लगवाया था, लेकिन दोस्तों इतना पैसा खर्चा करने के बाद भी अब AC की वजह से जो है एक दिक्कत जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है। अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि भाई क्या प्रॉब्लम आ रही है AC की वजह से।
तो दोस्तों जब से मैं अपने इस घर में AC लगाया हूं तब से घर का जो खिड़की है ना, ये दोस्तों देखिए ये लकड़ी का खिड़की है, उसको हमेशा बंद करके रखना पड़ता है। इससे क्या होता है, घर में रोशनी की जो है कमी हो जाती है, रोशनी बिल्कुल भी नहीं रहता, घर अंधेरा रहता है। ये देखिए खिड़की को खोल रहा हूँ और इसके बाद दोस्तों सामने का व्यू आप देख लीजिए कि खिड़की खोलने के बाद पूरा जो है रोशनी से चकामक हो गया। और इसके साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं कि खिड़की से जो है बाहर का नज़ारा दिखता है, पूरा ग्रीनरी है, जहाँ भी देंगे नज़र जाएगा आपका, पेड़ पौधा जो है खाली जगह है। तो यहाँ पे क्या होता है, सुबह के टाइम में खिड़की खुला रहता है तो अच्छा लगता है पूरा व्यू जो है देखने में, लेकिन AC लगाने की वजह से जो है खिड़की को लॉक करना पड़ता है। तो मैं क्या किया, खिड़की का नाप लेके और पहुंच गया अपने बेड़ चौक पे। यहाँ पे दोस्तों दुकान पे पहुंच गया हूँ। अब मैं सोच रहा हूँ कि कौन सा जो है खिड़की जो है इसमें विंडो लगवाऊँ, स्लाइडिंग वाला लगवाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं अब देखने लगा कि तीन तरह का है इसमें कलर जो है उसमें आता है। तो मैं कांच का नहीं लगाऊंगा, मैं जो है इसमें फाइबर वाला लगाऊंगा और वो भी ब्लैक कलर का। इसमें ब्लू भी है, वाइट कलर भी है। तो मैं उनको अपना नाप दे दिया खिड़की का, उन्होंने बताया कि कल जो है वो लेकर आ जाएंगे, लगा देंगे। अब देखिए दोस्तों, मैं सोच रहा हूँ कि भाई कैसे लगेगा, तो मैं आप, आप भी सोच रहे होंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। ये खिड़की का पल्ला जो है ना, वो पूरे पल्ले को जो है यहाँ से नट जो है इसमें लगा हुआ है, इसको निकाला जाएगा और पूरा पल्ला जो है निकलेगा, तब इसके ऊपर जो है सेट किया जाएगा। ठीक है। अब दोस्तों नेक्स्ट डे जो है हमारा जो खिड़की है ना, ये दोस्तों देख सकते हैं वो लेकर आ गए हैं और इसके ऊपर जो पेपर लगा हुआ रहता है सीट, तो इस सीट को जो है पेपर सीट को वो निकाल रहे हैं। और निकालने के साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये अभी मैं लगाया हूं कि ये कांच का नहीं है, ये फाइबर का है और ये ब्लैक कलर का लिया हूं ताकि रोशनी भी आए और ये वन वे है। अब दोस्तों मिस्त्री भाई साहब लग गए इस खिड़की के पट्टे को निकालने के लिए। सबसे पहले ये जो है मशीन के द्वारा ट्राई कर रहे थे कि भाई इसमें जो नट लगा हुआ है ना खुल जाए, लेकिन खिड़की बहुत पुरानी थी, नहीं खुल सका। तो अब ये दोनों लोग जो है वो भिड़ गए। यहाँ पे देखेंगे पेचकस और मरिए की मदद से जो है यहाँ पर तोड़ के ही इसको डायरेक्ट जो इसके खिड़की के जितने भी पल्ले हैं ना उन सबको अभी धीरे धीरे करके निकालेंगे। और क्योंकि ये जो खिड़की है ना वो पूरा एकदम लकड़ी का सारिल, मतलब शीशों का जो लकड़ी होता है ना उसका बना हुआ है, तो काफ़ी मजबूत है। तो फाइनली दोस्तों काफ़ी जो है मेहनत करने के बाद खिड़की का एक पट्टा जो है निकल गया है और ये दोनों भाई लोग जो है काफ़ी मेहनत किए और एक एक करके खिड़की के जितने भी पट्टे थे सबको निकाल दिए। ये देखिए खिड़की के पट्टे को मैं यहाँ पे जो है फिलहाल रख दिया हूँ। अब मैं सोच रहा हूँ कि भाई इस पट्टे का क्या करूँ, क्योंकि ये पट्टा जो है बर्बाद हो गया, इसका किसी भी काम में मैं यूज नहीं कर सकता हूँ, ये ऐसे ही जो है कहीं रख दूंगा। अब दोस्तों देख सकते खिड़की की जो है हालत कुछ ऐसी हो गई है, बिना पट्टे की जो है ये खिड़की ऐसी दिख रही है। ये देख सकते हैं सामने सब कुछ दिख रहा है। काश अगर ऐसा ही रहता तो मज़ा आ जाता, लेकिन AC की वजह से इसको जो हम ऐसे नहीं रख सकते हैं, क्योंकि जब AC चलेगी तो रूम जो है पूरा पैक रहना चाहिए, नहीं तो भाई ऐसा जो है ना ज़बरदस्त लगता है देखने में।
आप देख सकते हैं कि ये जो नया विंडो लेके आए हैं स्लाइडिंग वाला, तो इसको अब यहाँ पर फिट करेंगे। और फाइनली दोस्तों ये जो खिड़की का जो है नया मैं लेकर आया था तो ये पूरा फिट हो गया है। और फिट होने के बाद देख सकते हैं कि मैं इसको पैक कर दिया हूँ। ये ब्लैक कलर का वन वे है, यानी कि सामने से जो है उस साइड से कोई नहीं देख पाएगा, मैं देख लूँगा। अब देखिए इसको खोल के जो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दोनों साइड से आप कहीं भी खोल सकते हैं। सामने का व्यू भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अब क्या होगा, ये खिड़की अगर पैक भी रहेगा ना तो इससे क्या होगा, रोशनी आएगी। ब्लैक है तो उसमें जो है रोशनी अच्छी खासी आ जाती है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए अभी मैं इसको लॉक कर दे रहा हूँ, फिर AC जो है चालू कर दिया हूँ। अब बहुत ही मज़ा आएगा, AC जो है पूरा कुल रहेगा रूम।
अब दोस्तों मैं आप सबको ये बता देता हूँ कि ये जो मैं नया खिड़की लगाया हूँ, ये स्लाइडिंग वाला जो विंडो लगाया हूँ, इसका पैसा जो है कितना लगा, कितना खर्चा आया। तो दोस्तों मैं आप सबको बता दूँ, पाँच हज़ार रुपया जो है वो खर्चा आया है इसको लगवाने में, ठीक है। बाकी मुझे लगता है कि कुछ शायद ज़्यादा पैसा ले लिया या कम ले लिया, इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है। बाकी अगर आप लोगों को लगता है कि भाई ठीक ठाक रेट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।